Assalam o alaekum, welcome to my channel SamraMustaqeem। कैसे हैं आप सब? आज हम अपने किचन में Hakka noodles बनाने जा रहे हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले चलते हैं इनके इंग्रेडिएंट्स की तरफ। ये मेरे पास वन टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट है, वन टीस्पून लाल कुटी हुई मिर्ची है, वन टेबल स्पून काली मिर्चों का पाउडर है, एक मीडियम साइज़ की प्याज है, two tablespoon soya sauce है, टू टेबल स्पून चिल्ली सॉस है, हाफ़ टी स्पून नमक है, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा है, गाजरें हैं, टू मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, एक गोभी है और शिमला मिर्च है। गाजरें, शिमला मिर्च और गोभी को मैंने लंबा लंबा काटा है। इससे ये होता है कि थोड़ी खूबसूरती आती है आपके खाने में। चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले व्यूअर्स, ये मैंने आधी पतीली पानी लिया है और इसको गर्म करने के रख दिया है। अब ये गर्म हो चुकी है। इसमें वन टीस्पून नमक ऐड करूँगी। ये अलग से नमक ऐड किया है मैंने, और टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करूँगी। ये लाजमी ऐड कीजिएगा, ये कुकिंग ऑयल है। इससे ये होता है नूडल्स आपस में नहीं जुड़ती हैं। इसको थोड़ा गर्म होने देंगे, बबल्स आने तक हमें इसको इतना गर्म करना है। अब दूसरी तरफ हमने नूडल्स को तोड़ लेंगे। नूडल्स तोड़ने के बाद अब हम इस गरम गरम पानी में इसको ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। इसको लाजमी मिक्स कीजिएगा, इससे ये होता है कि नमक और ऑयल एग्जॉस्ट हो जाता है। मिक्स करने के बाद अब मैं इसको गलने के लिए छोड़ दूंगी। अपनी फ्लेम को आप मीडियम टू लो रखिएगा और आप इसको गलने के लिए छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट के बाद व्यूवर्स मैंने नूडल्स को छान लिया है। इसका सारा पानी स्ट्रेन करने के बाद हम इसमें वन टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे। ये कुकिंग ऑयल है और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से, ताकि ये सब तरफ से मिक्स हो जाए। ये मिक्स हो चुकी है। अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। नूडल्स को हम एक साइड पर रख देंगे। दूसरी तरफ हम पतीले में हाफ बाउल ऑयल का लेंगे। ये कुकिंग ऑयल है, इसको मैं ऐड कर दूंगी। अब मैं इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज ऐड करूंगी जो हमने कट की थी, और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ऑयल में।
मीडियम टू लो रखिएगा अपनी फ्लेम को और इसको हम ज़्यादा पकाना नहीं है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस लाइट सा इसका कलर चेंज हो जाए, ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए व्यूअर्स, हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है लाइट सी। अब मैं इसमें वन टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये देखें, इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें अब मैं इसमें सारे हॉट स्पाइसेस ऐड करूँगी। काली मिर्चों का पाउडर, नमक हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून ज़ीरा, टू टेबल स्पून चिली सॉस और टू टेबल स्पून सोया सॉस। और हम ऐड करेंगे टू मीडियम साइज़ के टमाटर। इसको पहले थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और हम इसमें वन टेबल स्पून लाल कुटी हुई मिर्ची ऐड करेंगे और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें सारी सब्ज़ियाँ ऐड करूँगी। गाजरें, शिमला मिर्च और लास्ट में गोभी। अगर आपको और कोई सब्ज़ी पसंद है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, जैसे बीन्स, और आपकी जो भी फेवरेट सब्ज़ी हो आप वो ऐड कर लीजिएगा। लेकिन इन तीन सब्जियों से बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। मैं इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इन सब्जियों का। ये देखें, अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे आपने इसको काम करना है। इसमें पानी ऐड आपने बिल्कुल भी नहीं करना है, बस इसको हमें हल्का सा सौते करना है। अब मैं इसको ढक के रख दूँगी चार मिनट के लिए। चार मिनट के बाद व्यूवर्स हमारी सब्जियां अच्छे तरीके से सौते हो चुकी हैं। ये देखें, सब्जियां सारी खड़ी खड़ी हैं। इसको ज़्यादा मैंने गलाया नहीं है क्योंकि ज़्यादा नरम पड़ जाती हैं तो अच्छी नहीं लगती खाने में। अब मैं इसमें अपनी नूडल्स ऐड करूँगी और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, अच्छे तरीके से मिक्स हो चुकी है। अब मैं इसको ढक के रख दूँगी चार मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे। इस दौरान अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी तरफ से मोहब्बत होती है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। अब मैं इसको चार मिनट के लिए दम पे रख दूँगी, फिर मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ।
चार मिनट के बाद ये देखिए व्यूअर्स, हमारी मज़ेदार सी नूडल्स तैयार हो चुकी हैं। अब मैं इसको डिश आउट कर रही हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, हमारी मज़ेदार सी Hakka noodles तैयार हो चुकी हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और delicious बनी हैं। अगर आपको मेरी Recipe पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, Share कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।